मेरा ब्रेकअप हो गया जेड़ा कदी हो नहीं सकता।
ले।
अगर आगे और भी बड़ी बन जाऊंगी ना तो मैं ऐसी ही रहूंगी क्योंकि यही Shehnaaz Gill है। I am good because I am Shehnaaz.
जी हाँ दोस्तों, वैसे तो हम सभी Shehnaaz Gill के गुस्से को लेकर अच्छी तरह से वाकिफ हैं। वैसे तो वो एक प्यार भरी लड़की हैं, लेकिन एक बार जब उन्हें गुस्सा आ जाता है तो फिर Shehnaaz Gill किसी की भी नहीं सुनती और हर कोई शहनाज के इस गुस्से से अच्छी तरह से वाकिफ है। पिछले दिनों Shehnaaz Gill एक इंटरव्यू के दौरान इतना ज़्यादा गुस्से में आ गई कि फफक फफक कर रोने लगी और इस तरह से गुस्से में तलमलाते हुए कुछ ऐसी बातें बोल दी कि पूरे बॉलीवुड जगत और सोशल मीडिया पर शहनाज के ही जलवे हैं इस वक्त। दोस्तों, अमूमन हम Shehnaaz Gill को एक मुस्कुराते हुए चेहरे के रूप में याद रखते हैं, इमेजिन करते हैं, लेकिन उस दिन Shehnaaz Gill ने जो बातें मीडिया के सामने एक इंटरव्यू के दौरान बोली, उन बातों ने तो पूरे भारतवर्ष को ही हिलाकर रख दिया है। अभी दरअसल हुआ ये कि इस इंटरव्यू के दौरान एक न्यूज़ रिपोर्टर ने बार-बार शहनाज से सिद्धार्थ से रिलेटेड प्रश्न किए जा रहा था, जबकि Shehnaaz Gill बार-बार न्यूज़ रिपोर्टर से ये अनुरोध कर रही थी कि प्लीज़ मेरी फिल्म से ही रिलेटेड या बॉलीवुड से रिलेटेड ही प्रश्न पूछे जाएं, लेकिन न्यूज़ रिपोर्टर था कि मान ही नहीं रहा था। वो बार-बार शहनाज से सिद्धार्थ से शहनाज के संबंधों से रिलेटेड सवाल ही किए जा रहा था। आखिरकार Shehnaaz Gill न्यूज़ रिपोर्टर के इस व्यवहार से इस हद तक इरिटेट हो गई दोस्तों कि फफक फफक कर रोने लगी। जी हाँ, कुछ इस तरीके से जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं इस वक्त सना को रोते हुए। और फिर क्या था, फिर गुस्से में खुद को संभालते हुए सना न्यूज़ रिपोर्टर से बोली कि मेरा बाप बनने की कोशिश मत कर, जब एक बार बोल दिया कि फिल्म से रिलेटेड सवाल ही पूछे जाएं तो क्या समझ में नहीं आता तुम्हें। इस मौके पर आपको बता दें दोस्तों, Diljit Dosanjh Shehnaaz Gill को चुप करवाते हुए देखे गए। अचानक उन्हें सिद्धार्थ की याद आ जाती है और वो रोने लगती हैं मम्मा मम्मा करते हुए। फिर दिलजीत उन्हें सांत्वना देते हैं, चुप करवाते हैं। दोस्तों आपको बता दें, ये शहनाज के साथ इस इंटरव्यू के दौरान दिलजीत मौजूद होते हैं। आजकल दोस्तों जहां देखो जिधर देखो Shehnaaz Gill के इस इंटरव्यू की ही चर्चा है। एकदम से दोस्तों ये जो वीडियो है इंटरव्यू की लीक हुई है। दोस्तों आपको बता दें, सोशल मीडिया पर Shehnaaz Gill के फैंस और हेटर्स में इस वक्त ज़बरदस्त जंग छिड़ गई है, जहां हेटर्स शहनाज के इस रवैये या व्यवहार को नया प्रोपगंडा बता रहे हैं, वहीं शहनाज फैंस का कहना है कि हेटर्स को तो बस किसी की बुराई का बहाना चाहिए, उन्हें शहनाज की फीलिंग से क्या लेना देना। कुल मिलाकर दोस्तों शहनाज के फैंस इस मौके पर शहनाज के साथ कंधे से कंधे मिलाकर डटकर खड़े दिखाई दिए। उन्होंने शहनाज के इस व्यवहार को एकदम उचित ठहराया।
वेल, दोस्तों, आपको बता दें शहनाज बहुत ही जल्द bigg boss 15 में Salman Khan के साथ bigg boss 15 का स्टेज शेयर करती हुई नजर आएंगी। जी हाँ, खबरें ऐसी लीक हुई हैं कि shehnaaz gill को मेकर्स ने बुलाया है bigg boss 15 की टीआरपी में चार चांद लगाने के लिए, जिससे कि टीआरपी में उछाल लाया जा सके। इसलिए सना को बार-बार कहा जा रहा है कि bigg boss 15 में आएं और bigg boss 15 की शोभा बढ़ाएं। वेल दोस्तों, दुर्भाग्यवश इस बार bigg boss 15 में सना जो हैं अकेली ही आएंगी और sidnaaz की जोड़ी हमें इस बार bigg boss 15 में देखने को नहीं मिलेगी। वेल, वहीं फैंस काफ़ी एक्साइटेड हैं सना को फिर से एक बार bigg boss 15 में देखने के लिए। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है कि उस दिन इस इंटरव्यू के दौरान जो शहनाज ने किया वो ठीक किया या गलत? जो भी आपको लगता है कमेंट में ज़रूर लिखिएगा और साथ ही ये भी ज़रूर कमेंट करिएगा दोस्तों कि क्या शहनाज का गुस्सा उस दिन जायज़ था या नाजायज़। जो भी आपको लगता है कमेंट करके अपने सजेशंस, अपने विचार, अपने व्यू ज़रूर दीजिए। और साथ ही साथ दोस्तों, हर लेटेस्ट खबर के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ वाला बेल नोटिफिकेशन ऑल पे भी दोस्तों ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो दोस्तों, मैं पूजा फिर से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में लेटेस्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, and thank you for supporting us. इस वक्त आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो ज़रूर कीजिएगा facebook page को। Thank you for supporting us दोस्तों।